देली मशूर तो बहुत सारी चीज़ों के लिए है जैसे कि दिली का खाना दिली की सर्दी और दिली का रिच कल्चर बैक्डरॉण और अब इसी लिस्ट में एक चीज़ बहुत जुड़ गई है करते हैं अगले व्लॉग का चलते हैं अगले व्लॉग के लिए झाल बहुत बहुत झालो मासार कर दो बहुत जए हैं अगले विए अगले टीज़ों के लिए में आदेता हैं लिए गवाई तो जैसा कि आपको पीछे दिख रहे हैं सब कुछ रंग भी रंगा सा तो हम यहां आ गए हैं लोधी कलोनी वह नमार साथ हैं वह भी डियल है जहां चारों तरफ हर्याली नजर आएगी इसी के साथ लोधी कलोनी में आपको एक बहुत ही अनुकी चीज देखने को मिलेगी और वो है यहां के दीवारों पर बने स्ट्रीट आर्ट और ग्राफिटी वाल पेंटिंग से लेकर स्ट्रीट आर्ट तक और स्ट्रीट आर्ट से लेकर ग्रैफिटी तक आपको यहां तरह तरह की चीज़े लेखने को मेंगेंगें आज हम आया है ऐसी लोकेशन पर जहां पर जहां पर आपको देखने को मिलेंगी बहुत अच्छी कलाप लेकिया जहां तरह आपकी नजर जाएगी वहां तक सिफ आर्ट यार्ट होगा यह देखें मेरे पीछे यहां पर आपको कुछ-कुछ दूरी पर खाने पीने के स्टॉल्स तथा पार्क इत्यादी देखने को मिल जाएंगे तथा यहां की हरियाली मन को मोटी है और अगर आप इन रंग-रंगी दिवारों को जिहां से देखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ नया सीखेंगे पूम रहे हैं ब्लॉक नंबर 16 में और यह दिवार सीधा-सीधा मोटो देती है सेव वाइल लाइफ सेव नेचर ग्रीन कलर में पेंटेंगे यहां पर आपका समय कैसे निकल जाए आपको पता ही नहीं चले रहा क्योंकि यहां के दृश मन को मोह लेते हैं यहां के बिन बिन रंगों से बनीवी कलाकृतियां देखकर इसी इलाके में पूरे दिन भूमने का मन करता है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हैं यह सीडियां इन से उतरके हम आ चुके हैं यहां लोदी गार्डन के एरिया में और ऐसे हम फोटोग्राफी करने आ चुके हैं देखे कितना रियलास्टिक सा लगता है और एक्चल में यह एक पेंटिंग है जो की सामने से देखने में देखे कितनी रियलास्टिक सी लग रही है एक दम रियल लगता है वह सीडियां है वहाँ पर दे रही है तो खुछ ऐसा एरिया है लोदी गार्डन जहां पर आपको हर जगे ऐसी दिवारे देखने को थोड़ थोड़ दूरी पर मिलती रहेंगी तो यह भाई आके बहुत ख खंज लाँ इसमें जो डिखाया गया है जो और दिखाए गया है ग्राफिक सिखा गया और सामने ही लिखा हुआ है वी लब बिल्ली यहां के हम मूल निवासी है यहां के चित्र इस जगे का वरनन बखुब करते हैं और यह दिवारें हमें कुछ ना कुछ नई सीख देती हैं खास कर हमारे पुराने कल्चर से रभी